बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं StudentsMedia youtube channel. Bihar विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर 21 से 24 के पार्ट थ्री के छात्र छात्राएं जो भी स्टूडेंट एग्जाम दिए हैं, एक एक दिन गिन रहे हैं कि रिजल्ट अब आएगा, जल्दी आएगा, अब कॉपी चेकिंग की प्रक्रिया शुरू होगी। लेकिन दूसरे तरफ विश्वविद्यालय में अभी तक के ये जो पार्ट थ्री की परीक्षा हुई थी उसके बाद से जो कॉपी रखा जाता है Collection Centre जो भी डिस्ट्रिक्ट में बनाए जाते हैं, अभी कॉपी वहीं पर पड़ा हुआ है। विश्वविद्यालय में अभी तक के वह कॉपी पहुंची नहीं है। कॉपी क्यों नहीं लाए, यदि ये सवाल किया जा रहा है तो अखबार छाप रहे हैं कि कॉपी ले आकर के विश्वविद्यालय करेगी भी क्या, उसके पास तो टीचर ही नहीं है। और जो टीचर कॉपी चेक करने वाले हैं वो सेकेंड सेमेस्टर का कॉपी चेक कर रहे हैं तेईस से सत्ताईस वाले, तो कॉपी अगर आ भी जाती है तो उसका करेंगे क्या वो लोग? जब कॉपी चेक कर लेंगे तेईस से सत्ताईस का जो कॉपी चेक हो रहा है उसके बाद से इक्कीस से चौबीस पार्ट थ्री का कॉपी चेकिंग होगा। आ, कुछ प्रिंसिपल सर ये कह रहे हैं कि कॉपी तो हम भेज देते Collection Centre से अपने पैसा से, लेकिन विश्वविद्यालय से जो है कि पैसा हमको मिलता नहीं है, विश्वविद्यालय अभी रुचि दिखा नहीं रही है, इसलिए पार्ट थ्री का जो कॉपी है, देखो तीन जिलों में Collection Centre पर रखी है कॉपी। अभी कॉपी जो है कि आपका देखिएगा तो जिला का भी नाम मेंशन किया गया है कि सीतामढ़ी, मोतिहारी और बेतिया में जो Collection Centre बना था, एग्जाम के बाद जो कॉपी रखी जाती है सुरक्षित, वहां से जो है कि यूनिवर्सिटी में ला करके या जहां पर भी कॉपी चेकिंग होती है वहां पर कॉपी भेजवा दी जाती है। तो अभी Collection Centre पर ही कॉपी रखा हुआ है। देखिए इधर तो कहा जा रहा है कि प्राचार्यों का कहना है कि कई बार तो कॉपियों को वो अपने खर्च से विश्वविद्यालय में भेज देते हैं, कॉलेज अपने पैसा से, लेकिन गाड़ी भाड़ा समय पर दिया नहीं जाता है। इस कारण से उत्तर पुस्तिकाओं को भेजने में कॉलेज प्रशासन के स्तर पर भी दिलचस्पी नहीं ली जा रही है। दूसरी ओर विश्वविद्यालय स्तर पर पार्ट थ्री की कॉपियों की मूल्यांकन की योजना तैयार की जा रही है। सब पढ़िएगा तो दिमाग खराब हो जाएगा। ये बताइए, ये ईयरली ग्रेजुएशन है तो बिहार में ऐसी हालत हो गई है, और ये जो सेमेस्टर सिस्टम लागू किया गया है चार साल वाला स्नातक, जिसमें साल में दो बार एग्जाम होना है या दो बार रिजल्ट देना है, ये तो डुबा देगा बिहार के एजुकेशन सिस्टम को यदि ऐसी ही व्यवस्था रही तो। क्या जरूरी थी अभी जो है कि बिहार में न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू करने की? ना प्रोफेसर्स है, ना इंफ्रास्ट्रक्चर सही से है, ना काम समय पर हो पाता है, ना तीन साल वाला जो ग्रेजुएशन है वो सेशन समय पर है, या चार साल वाला ला करके तो और डुबा दिया जाएगा। हमको तो लगता है कि जो मंत्री नेता लोग जो बड़े बड़े बैठे हुए हैं, जो पॉलिसी बनाते हैं और जिन्होंने इंप्लीमेंट किया है, ठीक है इंप्लीमेंट आप करते, लेकिन दो साल बाद ही करते, सारा चीज सुधार लेते। तो इन लोगों का तो बाल बच्चा पढ़ता नहीं है बिहार में, पढ़ता कौन है? हम जैसे लोग, आप जैसे लोग। और डर इस बात की भी है कि फिर हम लोग तो बिहार में ही रहेंगे, फिर हमारे आने वाले बच्चे फिर इन सभी कॉलेजेस में या यूनिवर्सिटीज में पढ़ने जाएंगे उनका तो बेड़ा गर्क हो जाएगा। ऐसा तो नहीं है कि ये जानबूझ करके बिहार में इतनी जल्दी जो है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू किया गया है, चार साल वाला स्नातक उन सभी यूनिवर्सिटी में लागू किया गया है जहां पर तीन साल वाला स्नातक ईयरली एग्जाम जो हो रहा है तब जाकर के छह साल में क्लियर हो रहा है। ये बिहार के शिक्षा व्यवस्था को डुबाने के लिए जो है कि ये सब ऐसा किया गया है, मुझे तो ऐसे ही लगता है, क्योंकि हम लोग अच्छे से पढ़ लेंगे, टाइम पर हम लोग का रिजल्ट आ जाएगा तो फिर हम लोग जॉब मांगेंगे। आज जॉब के लिए वो लोग तो जॉब देते नहीं है, इसलिए फंसा करके रखते हैं कि तुम पांच साल इसी में रहो, जॉब मत मांगो, पहले तो क्लियर तो कर लो एग्जाम। बड़ी बुरा हालत है। देखिएगा तो ये प्रभात खबर में छापा गया है। देख पा रहे हैं कि Copy हम Collection Centre से मंगवा भी लेंगे तो हम करेंगे क्या, देख पा रहे हैं। ऐसे में यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऐसे में Copy मंगवा भी ली जाए तो मूल्यांकन कौन करेगा। यदि शेष शिक्षक जो कुछ बचे हुए हैं उन लोगों को Copy चेक करने में लगवा दिया जाए तो कॉलेज में क्लास कौन लेगा। देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है, ऊपर लिखा हुआ है कि इस कारण दूसरे इस कारण से जो है कि विश्वविद्यालय दूसरे मूल्यांकन केंद्र की जुगत कर रही है। समस्या यह भी है कि शिक्षक पहले से द्वितीय सेमेस्टर की कॉपियों की जांच कर रहे हैं, ऐसे में हम Copy मंगवा भी ले तो करेंगे क्या। देख पा रहे हैं टीचर्स नहीं है, प्रोफेसर्स नहीं है, ये चार साल वाला स्नातक लागू कर दिया गया है और अभी तक दो ही सेशन में एडमिशन हुआ है चार साल वाला में, चार सेशन में एडमिशन हो जाएगा और हर साल आठ गो एग्जाम लेना पड़ेगा। तब इमेजिन कर सकते हैं कितना बुरा हालत होगा शिक्षा व्यवस्था का, यूनिवर्सिटीज का, ये सभी कोर्स करवाने के लिए। देख पा रहे हैं यहाँ पर अखबार भी कह रहे हैं कि जल्दी शुरू नहीं हुआ पार्ट थ्री का मूल्यांकन, तो रिजल्ट में इतना ना देरी होगा कि रिजल्ट चला जाएगा दिसंबर तक। अब तो लग रहा है पार्ट थ्री के तमाम छात्र छात्राएं रिजल्ट के लिए, जल्दी रिजल्ट के लिए विश्वविद्यालय में जा करके जो है कि आंदोलन करना पड़ सकता है, धरना प्रदर्शन करना धरना प्रदर्शन करना पड़ेगा कि Copy जल्द से जल्द चेक करवाओ, जल्द से जल्द रिजल्ट दो। अखबार एक तो अलग छापी है कि प्लेसमेंट से जो है कि हजारों विद्यार्थी वंचित रह जाएंगे, टीडीसी पार्ट थर्ड का रिजल्ट प्रकाशित नहीं होने से उत्पन्न हुई यह स्थिति। तो काफी जो है कि बुरा हाल होते जा रहा है और रिजल्ट जल्दी प्रकाशित हो ऐसी भी कोई व्यवस्था नहीं दिख रही है। अब ऐसे छात्रों का भविष्य डूब रहा है, खुद डूब रहा है या जानबूझ करके जो है कि बड़े बड़े नेताओं के द्वारा डुबाई जाती है बिहार के बच्चों का भविष्य। आप लोग अपनी बात जो है कि comment में रख सकते हैं। बाकी रिजल्ट पर अभी कुछ नई चीज, कोई पॉजिटिव चीज जो है कि कोई अच्छी चीज आई नहीं रही है जिससे मैं आपको बता पाऊं। बस Collection Centre में Copy वैसे ही पड़ा हुआ है, किस हालत में पड़ा हुआ है कोई लेना देना नहीं है, मंगवाया भी नहीं जा रहा है, क्योंकि कहा जा रहा है कि मंगवा करके भी हम करेंगे क्या, टीचर ही नहीं है Copy चेक करने के लिए। जो लोग है वो सेकेंड सेमेस्टर का Copy चेक कर रहे हैं, कुछ लोग बचे हुए तो वो क्लास ले रहे हैं, तो बाकी है ही नहीं, तो उन लोगों का Copy चेक हो जाएगा सेकेंड सेमेस्टर का, तब ये पार्ट थ्री वाले का होगा। बाकी आप लोग फीडबैक दे सकते हैं, देखते हैं जो भी होगा हम आपको बताते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए।